राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम के तहत जो तीन तारीख को आकलन प्रथम होने वाला है कक्षा छः वालों के लिए गणित का पेपर है। तो गणित के पेपर में आपके किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, थोड़ा सा जो आपको एक मॉडल पेपर के रूप में, एग्जाम्पल पेपर के रूप में आपको यहाँ पे पंद्रह प्रश्न बताए जाएंगे। आपके भी वहाँ पे एक घंटे में पंद्रह ही प्रश्न आएंगे। उनको आपको एक ओ सी आर सीट दी जाएगी जिसमें आपको पहले में कौन सा सही उसके ऊपर राइट का निशान लगाना है। पहले में अ है तो अ पर राइट लगाना है, दूसरे में स है तो स पे राइट लगाना है। इस प्रकार से पंद्रह प्रश्न आपको वहाँ पे आएंगे गणित के। हाँ, हिंदी, सॉरी हिंदी और अंग्रेजी के पेपर भी मैंने जो अपलोड कर दिए, उसका भी लिंक आपको व्हाट्सऐप ग्रुप में मिल जाएगा, तो आप व्हाट्सऐप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। पहला प्रश्न है आपके इसमें, यहाँ पे आपको नाम और रोल नंबर लिखना है पेपर पे, और आपको एक ओ सी आर सीट दी जाएगी जहाँ पे जो नंबर लिखे होंगे एक दो तीन से लगा पंद्रह तक, इसमें आपको अ ब स द लिखा होगा। इसमें पहले में अ सही तो अ पे राइट करना है, दूसरे में द सही तो द पे राइट करना है। इस प्रकार से पंद्रह ही प्रश्न के उत्तर आपको उसमें भरने। पहला प्रश्न है कि निम्न में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो बड़ी संख्या देखने के लिए बड़ी संख्या को घटते क्रम में देखा जा सकता है। बड़ी संख्या को घटते क्रम में देख लो, तो सबसे बड़ी संख्या, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, इस प्रकार से बड़ी संख्या को हम पता कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी संख्या देखने के लिए ये तो है तिहत्तर, ये सत्तर, ये सत्तर और ये है अठहत्तर। इनमें से बड़ा कौन है? सत्तर, तिहत्तर और सत्तर में से तिहत्तर, ये अठहत्तर बड़े, तो अपना जो आंसर हो जाएगा अठहत्तर हज़ार तीन सौ छप्पन। ये इसके आंसर है, ये सबसे बड़ी इनमें से। दूसरा है कि पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या चार तो उसमें जीरो होते हैं और उसके आगे एक लगा होगा, यानी कि दस हज़ार। अब आपको पूछे कि इनमें से चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो उसका उत्तर आप कमेंट करके बताएंगे। पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछे तो पांच अंकों में पांच बार नौ लिखने होते हैं, ये पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। चार अंकों की बड़ी संख्या में चार बार नौ लिखने। अगला प्रश्न है तीसरा, संख्या छप्पन हज़ार सात सौ चौरासी में दहाई और दहाई और हज़ार के अंक आपस में बदल दिए जाते हैं, यानी कि दूसरा और चौथा अंक आपस में बदल देते हैं, तो नई संख्या कौन सी बनेगी? यानी कि दहाई की जगह पे अपने को हज़ार वाली लेनी और हज़ार वाले की जगह पे दहाई वाली लेनी, यानी कि आठ की जगह पे छः और छः की जगह पे आठ, तो ये संख्या हो जाएगी पाँच आठ सात छः चार, ठीक है, अट्ठावन हज़ार सात सौ चौंसठ जो इसमें उत्तर हो जाएंगे। तो अट्ठावन हज़ार सात सौ चौंसठ द वाला ऑप्शन में सही आंसर है इसका। अगला प्रश्न है कि संख्या को छप्पन हज़ार छप्पन हज़ार तीन सौ बीस बनाने के लिए रिक्त स्थान क्या भरेंगे, अंक कौन सा आएगा? तो पाँच तीन, ये देखो छप्पन बनाने तो पाँच तो है और तीन सौ बीस भी है। छप्पन बनाने के लिए हम पाँच के यहाँ पे कितने लिखेंगे, छः लिख देंगे। तो इसका ब वाला उत्तर इसमें सही हो जाएगा। निम्न में से किस स्थान, किस संख्या का स्थानीय मान में चार का स्थानीय मान न्यूनतम है? तो जो इकाई के स्थान पे होता है उसका स्थानीय मान हमेशा न्यूनतम होता है। तो चार इकाई के स्थान में कहाँ पे है? ये सैकड़े के स्थान पे, ये इकाई में, ये दहाई में और ये हज़ार में। तो इकाई के स्थान पे होगा उसका न्यूनतम मान स्थानीय मान हमेशा न्यूनतम होता है। छठा सवाल इसमें, संख्या पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास में अंक पाँच के दोनों स्थानीय मानों का अंतर कितना है? तो एक का स्थानीय मान तो है हज़ार, पाँच हज़ार और दूसरे का है पचास। तो इसमें आपको दोनों का अंतर ज्ञात करना है। पाँच हज़ार में से पचास माइनस करना है तो चार हज़ार नौ सौ पचास इसके आंसर होंगे। नेक्स्ट है कौन सा विकल्प सत्य है, यानी कि इनमें से कौन सा सही है वो बताना है। ये बासठ हज़ार, ये छः हज़ार दो सौ बड़े, छः हज़ार तीन सौ छोटे तो गलत है। और इसमें है ये तीन हज़ार अस्सी छोटे हैं और तीन हज़ार आठ बड़े हैं, ये भी गलत है। एक हज़ार नौ सौ नौ बड़े हैं और एक हज़ार निन्यानवे छोटे हैं, ये वाला इसमें सही है। तो स वाला उत्तर इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पुस्तक में कुल तीन सौ चौबीस पेज है और ज्योति ने तीन सौ चौंतीस, दो सौ चौंतीस पेज पढ़ लिए हैं। बताइए उसने कितने पेज पढ़ने बाकी है। जब भी बाकी वाली बात है तो उसमें आपको बाकी करनी है, ये तीन सौ चौंतीस, चौबीस में से दो सौ चौंतीस माइनस करना है तो ज़ीरो, बारह में से तीन जाएगा तो नौ और यहाँ पे जो दो में से दो गए तो ज़ीरो, तो नब्बे पेज पढ़ना भी बाकी है। तो स वाला उत्तर इसमें सही हो जाएगा। नवा सवाल है, तीन अंकों की सबसे बड़ी और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या का योगफल। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है एक हज़ार और तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है नौ सौ निन्यानवे। इनका जब जोड़ करेंगे तो एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसके आंसर आ जाएगा। आपको पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कमेंट करके बतानी देखिए। नेक्स्ट है इसमें सवाल नंबर दस, एक दर्जन मोबाइल कवर का मूल्य बारह सौ आठ सौ चालीस रुपये है, तो चौबीस कवरों का मूल्य कितना होगा? देखो एक दर्जन में, एक दर्जन में कितने मूल्य होते हैं? एक दर्जन में होते हैं बारह, यानी कि ये बारह है तो ये कितने दर्जन हो गए? दो दर्जन हो गए। एक का जो आठ सौ चालीस रुपये है तो दो दर्जन का इसका डबल हो जाएगा। आठ सौ चालीस को हम दो से गुणा करेंगे तो ज़ीरो, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, यानी कि सोलह सौ अस्सी रुपये इसका आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट इसका जो उत्तर होगा वो सोलह सौ अस्सी होगा। ग्यारहवा है कि इनमें से कौन सा सही है, तो ये होता है भाज्य बराबर भागफल इंटू भाजक प्लस शेषफल, भाज्य बराबर भागफल प्लस भाजक, भाज्य बराबर भागफल इंटू भाज्य, भाजक प्लस शेषफल, ये वाला इसमें सही हो जाएगा। बारहवां है कि एक बटा चार के समतुल्य भिन्न कौन सी है, तो इसको दो से गुणा करेंगे एक बटा चार को, तो ये हो जाएगा दो बटे आठ। स वाला इसमें आंसर सही है। सवाल नंबर तेरह है, साई ठीक छः बजे घड़ी की जो घंटे और मिनट की सुई है उनके बीच कितने का कोण बनेगा। तो शाम को जब भी छः बजते हैं तो घंटे की सुई तो होती है छः पे और मिनट की जो सुई होती है वो बारह पे होती है। तो छः और बारह का जो जब हम मिलान करेंगे तो ये सीधी रेखा बनेगी, इसको हम सरल कोण कहते हैं। एक सौ अस्सी डिग्री का कोण ये बनता है तो इसको हम सरल कोण के रूप में जानते हैं। आपको बताना है कि नब्बे डिग्री के कोण को कौन सा कोण कहते हैं। जैसे अस्सी, एक सौ अस्सी को सरल कहते हैं, एक सौ अस्सी से कम को अधिक, नब्बे से ज़्यादा को अधिक कोण कहते हैं और नब्बे से कम को न्यून कोण कहते हैं। तो नब्बे डिग्री के कोण को क्या कहते हैं, इसका उत्तर आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना है। चौदहवां सवाल है, एक वर्गाकार, एक वर्गाकार खेत का जिसका परिमाप 200 मीटर है उसकी भुजा ज्ञात करनी है। तो ये परिमाप दे रखा है, परिमाप का सूत्र होता है चार इंटू भुजा, भुजा ज्ञात करनी तो परिमाप में चार का भाग दे देंगे, तो 200 में चार का भाग दे दें तो इसका आंसर आ जाएगा 50 मीटर। 200 में हमने चार का भाग दिया तो 50 मीटर इसका आंसर आ गए, तो इसका आंसर है 50 मीटर। तीन बटा चार घंटे में कितने मिनट होते हैं, तो तीन बटा चार घंटे में कितने मिनट होते होते तो इसको हम साठ से गुणा करेंगे, चार के पर से एक बार हो ये पंद्रह बार, पंद्रह को तीन से गुणा करेंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस मिनट। तो इसका आंसर है आपके ऑप्शन नंबर अ में पैंतालीस मिनट। इस प्रकार आज आपके जो गणित में ये पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे जिनको आपको हल करके आपको जो उत्तर सीट दी जाएगी, आंसर शीट, जिसका नाम है ओ सी आर पत्र यानी कि ओ सी आर सीट, उसमें आपको अब सद भरने हैं, जो जिसमें जो सही है उसका उत्तर आपको उसमें लिखना नहीं है, उसके ऊपर आपको राइट का निशान लगाना है, उसमें आपके अब सद दिए होंगे। ये एक गणित का पेपर था। अब मैं आपके जो अंग्रेजी और हिंदी का पेपर है वो भी अपलोड करने वाला हूँ कल के पेपर, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके टेली जो व्हाट्सऐप ग्रुप है उसको आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं।